फ्रेंच शकल देखके समझ में आ रहा होगा कि तब्यट ठीक नहीं है येस थोड़ा सा डल फील कर रहे हैं आज श्री नगर में थे कल और आज भी श्री नगर से जा रहे हैं सोनमर्ग और रूम में भी काफी कुछ प्रॉब्लम्स थे इसलिए बहुत परेशान थे रात में ब बहुत अच्छा दिखता है मगर अंदर से रूम उतने अच्छे नहीं है जितना होटल बाहर से अच्छा दिखता है पहलगा और गुलमर्ग में बहुत जादा ठंड थी स्टिल हमें जादा ठंड फील नहीं हुई क्योंकि हमें हीटर वगेरा सब को वाइट किये गए थे मगर यहाँ पर कोई हीटर नहीं था के वाल इलेक्रिक ब्लैंकेट था और वो भी ठीक से काम नहीं कर रहा था अभी अभी थोड़ा जब हमने बोला और चेंज किया उन्होंने तो थोड़ा बहुत काम किया जिससे हम रात में बेटर तरीके से सो पाए फिर भी प्रॉब्लम्स थे गज़ए और रेडी टो गो दोस्तों यहाँ पर रास्ते में चल रहा था कंस्ट्रक्शन का काम सोन मर के रास्ते में अब आदम। आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो बता दू कि अमरनाथ से लोटते समय, जितने भी अमरनाथ यात्री होते हैं, बालटाल से, इसी रास्ते से लोटके आते हैं और ये सारी विवस्थाइं उनी के लिए करी जा रही हैं, जैसे कि जम्मू कश्मीर के बीच में कितना दोस्तों जब 2019 में मैं अमरना थ्यात्रा पे गई थी और हम बालटाल से लौट रहे थे तो रास्ते में सोनमर्ग हमें मिला था मगर हम रुके नहीं सोनमर्ग में क्योंकि बहुत रात थी मतलब सुब़े के चार बज रहे थे और हमें श्रीनगर भी घूमना था और गुलमर्ग भी घूमना था तो हमारे पास समय बहुत कम था अब फाइनली वो रास्ता मैं दिन में देख पा रही हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है पर उतनी ग्रीनरी नहीं है जितनी होनी चाहिए थी तो बस उस चीज़ का दुख है बाखी बर्फ बहुत बाद में मिलिये हमें आप देखते जाए आपको पता चलेगा तबियत तो हम दोनों की थोड़ी बहुत खराब हो ही चुकी थी में हस्बिन की जादा खराब हो गई थी मेरी तो फिर भी थीक है थोड़ी बहुत सरदी थी उतना जादा कुछ नहीं था बट उनको बाद में फीवर भी आगया था तो that was very typical for us तो आज का दिन जो है हमारे ल तक जाके वापस आज आएंगे हमने ये सुना था कि यूनियन वाली गाड़ियां वहाँ से करीबन 8000 रुपीज पर कार और पर गाड़ी जो उनका वेहिकल होता है वो पर वेहिकल लेती हैं जो हमारे लिए बहुत जादा कॉसली पढ़ रहा था तो हम हमने सोचा कि अगर वो इतना कॉसली लेंगे तो हम तो नहीं जाने वाले अगर वो चीप रेट में मान जाते हैं तो हम जाएंगे आईए हम आगे देखते हैं हम जा पाए या नहीं जा पाए दोस्ता यहां हम थोड़ी देर के लिए रुके थे और यह व्यू जो था वो बहुत सुंदर था और यहां जगा जगा पर आपको बहुत सारे रेस्टोरेंट और होटेल्स मिलेंगे पर खाना उतना मज़ेदार नहीं मिलता है कश्मीर में स्पेशली हम वेजिटेरियन्स के लिए ऐसे हम आगे बढ़ रहे थे हमें बर्फ जादा मिलती जा रही थी क्योंकि श्रीन अगर में बर्फ बहुत कम पड़ रही है इस टाइम पर फरवरी का मन्थ है और हम आगे जाते जा रहे हो हमारे लिए बर्फ हमें ज़्यादा अमाउंट में मिलती जा रही थी तो देख के बहुत अच्छा लग रहा था और आगे आगे देखिए नजारे इस तरह से चेंज होते हैं कि आपको खुद देखके आश्यर होगा कि वाओ इतनी जादा बर्फ नो डाउट सोनमर्क का टेंपरेचर माइनस में चल रहा था जियां दिनके 12 बजे वहाँ का टेंपरेचर अराउंड माइनस 6 और माइनस 4 डिगरी था बस थोड़ी देर में हम पहुँचने ही वाले हैं गगनगीर और यहाँ से सोनमर्क पड़ता है अराउंड 9 किलोमीटर्स दोस्तों तो पहुच गए हैं हम गगनगीर और देख लीजे यहाँ से ले है 354 किलोमीटर्स कारगिल है 128 किलोमीटर्स और बाल्टाल है 24 किलोमीटर्स और सोनमर्क यहाँ से बढ़ता है 9 किलोमीटर्स दोस्तों गदनगीर का टेंपरेचर जब माइनस में चल रहा था तो आप सोच लीजे सोनमर्क और पाल्टाल पे क्या हालत होगी हम लोगों की तबियत वैसे ही घराब हो रही थी तो हम कोशिश कर रहे थे कि हमें ना जाना पड़े यूनियन वाली गाड़ियां हमसे ले रही थे अराउंड 5,000 तो 6,000 रुपीज जो की अनबीरेबल कॉस्ट था जस्क 9 किलोमीटर्स जाने के लिए तो ऐसे में हमने सोचा कि हम पहले क्यों ना गगनगीर पार्क विजिट करें जो की हमसे काफी लोगों ने बोला था हमारे टेकसी वाले ने भी बोला था और हमें पता चला था कि ये पार्क सुन्दर है ऐसा जाधा कुछ नहीं है पार्क में बट ब्यूटिफुल है तो दोस्तों ये था गगनगीर पार्क का एंट्री पॉइंट और चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं पार्क में ऐसा क्या है खास कि अजया है ये ते की आवर्क जो ही टो कि यह पार्ट में हमने कई पिक्स क्लिक किये बहुत मस्ती भी करी और हमें वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा था बट ॥ोड़े बहुत वीडियो बनाए पर हमने पिक्सादा क्लिक ये कर सोन्मर्ग में ऐसा कुछ कासा नहीं जो हमने गुल्ड़ कान्त। अलमर्ग में ना देखा हो या पहल गाओं में तो हम उपर गए नहीं क्योंकि हम सोच रहे थे कि कौन आपको भी अगर अपना पैसा बचाना है तो गुलमर्ग घूमके जाएं सोनमर्ग ठीक है अच्छा है बड़ दोनों में से कोई एक जगा विजट कर सकते हैं यह खच्चा रहे ना घोड़े नहीं है मेरे हिसाब से दोस्तों यूनियन वाली गाड़ी हमसे ले रही थी अराउंड 4000 तू 6000 जैसा कि मैंने बताया बट दो हजार में भी एक बंदा मान गया था बट हमारा दिमाग इतना खराब हो गया था यार इन लोग के रेट सुन-सुन के और उपर जाके वो स्की और सारे एक्टिविटीज जो कि हमने गुलमर्ग में किये थे वही सब होने वाले थे तो हमारा मन तो बिलकुल नहीं था क्योंकि तब्यद भी खराब हो रही थी इनकी भी और मुझे भी ऐसा लग रहा था शायद हो सकती है त तेमप्रेजर भी उपर बहुत कम था तो इसलिए हम नहीं गए बट बेटर लग नेक्स टाइम कभी नेक्स टाइम जाएंगे तो जरूर विजट करेंगे और वीडियो बना कि आपको जरूर दिखाएंगे और आप इंजॉय करिए इन नजारों को अगें और नेक्स वीडि अच्छा नहीं था बट होटेल का खाना बहुत अच्छा था यार बहुत ही लजीज बनाया था शैफ ने और शैफ कश्मीर का होने के बावजूद भी अच्छा खाना बनाया है यह हमारे लिए आश्चरे की बात थी क्योंकि कश्मीर में हमें किसी भी होटेल का खाना अच् सोनमर्क से हम काफी जल्दी वापस आ गए थे सोनमर्क से नहीं आई मीन से गगनगीर से नाइन किलो पीटर्स पहले ही बट वापस आने के बाद हम थोड़ी देर बाहर बैठे रहे हमारे होटेल के बाहर जियां वहां मस्त उन्होंने गार्डनिंग करके रखी और चेर्स वग आपको जैसे कि पता ही है कि कश्मीय का मौसम शाम को काफी ठंडा हो जाता है तो अच्छा भी लगता है मुझे ठंड का मौसम वैसे ही बहुत पसंद है आपको क्या पसंद है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा दोस्तों हमारे ट्रिप हो चुका है पूरा और कहीं न कहीं हम बहुत खुश भी है और रिलैक्स भी है अद कल हम निकलेंगे अपने घर के लिए नोडा उट यार घर से बाहर रहके बहुत याद आने लगती है घर की और कल हम मिलने वाले हैं मेरे बहुत ही पुराने दोस्त से मैं उसे मिल रहे हूं 14 साल बाद तो हम जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ ओके दोस्तों यहां देखा हमने अपने इंडियन फ्लैक को लहराते हुए जिस देखके हमें बड़ी खुशी हुई और फाइनली थोड़ी देर में हम होटेल पहुँचने वाले हैं और आज हमारा ट्रिप कंप्लीट हो गया यार और हम बहुत जादा आराम करेंगे और कल हम निकलने वाले हैं अपने घर के लिए नो डाउट बहुत ही जल्दी होमसिक फील होने लगता है यार आठ दिन का ट्रिप था साथ दिन का सौरी बट मज़ा बहुत आया और देखिया हम होटेल पहुँच गया हैं और अब हम रिलाक्स करने वाले हैं होप आपको मेरा यह सीरीज कश्मी ट्रिप का अच्छा लगा और अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को एंड थैंक्स पर वाच्चिंग ठेक्क्राइब बाइब बाइज स्यों हुआ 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 हैं